Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ katla Machli banane ka बहुत ही टेस्टी तरीका, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। और इतना टेस्टी बनता है ना कि अगर आप इसे एक बार बना के खा लेंगे तो आप इसी तरीके से katla Machli को बार बार बना के खाना पसंद करेंगे। तो आप भी इस तरीके से एक बार katla Machli को जरूर ट्राई करके देखिएगा, उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। katla Machli बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक केजी katla Machli लिया है और इसे मैंने अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। अब हम सबसे पहले इसके लिए एक मसाला बना के रेडी करेंगे। तो मसाला बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो पूरा लहसुन को छील के लिया है, दो छोटा चम्मच काला सरसों लिया है, आप इसके जगह पे पीला सरसों का भी यूज कर सकते हैं। सात से आठ सूखी लाल मिर्च लिया है, दो इंच कटा हुआ अदरक और एक मीडियम साइज का कटा हुआ प्याज लिया है। अब हम एक मिक्सर के जार में इन सभी मसालों को ऐड कर लेंगे। अब इसमें हम दो छोटा साइज का कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे और इसे हम ग्राइंड करके इसका हम फाइन सा पेस्ट बना के रेडी कर लेंगे। तो देखिए मैंने इस तरीके से इसका पेस्ट बना के रेडी कर लिया है। अब हम katla Machli को मैरिनेट करेंगे। तो इसके लिए हम एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब इसमें हम हमने जो सरसों का मसाला बना के रखा था उस मसाले को हम इसमें तीन चम्मच ऐड करेंगे, जिससे कि मछली में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब हम सारे मसालों को मछली में अच्छे से कोट कर लेंगे। देखिए मसाले मछली में अच्छे से कोट हो चुके हैं। अब इसे हम दस से पंद्रह मिनट के लिए फ्रीज में रेस्ट होने के लिए रख देंगे। अब हम गैस ऑन करेंगे और एक कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने के लिए रखेंगे। देखिए कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी कुकिंग ऑयल का यूज कर सकते हैं और ऑयल को अच्छे से गर्म होने दें। देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम एक एक करके katla Machli को ऐड करेंगे और एक बार में ऑयल में जितना मछली अटेगा उतना ऐड करके इसे हम मीडियम फ्लेम में दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए मछली एक साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम टर्न कर देंगे और इसे हम दूसरे साइड भी मीडियम फ्लेम में अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए मछली दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे।
अब हम बाकी बचा मछली को भी एक एक करके ऑयल में ऐड करेंगे और इसे भी हम मीडियम फ्लेम में दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए मछली एक साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे भी हम टर्न कर देंगे और इसे भी हम दूसरे साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए मछली दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से बाकी बचा सारे मछली को हम फ्राई कर लेंगे। देखिए मैंने उसी तरीके से सारे मछली को फ्राई कर लिया है और मैंने उसी ऑयल को छान के दूसरे कढ़ाई में लिया है और यहाँ पे मुझे थोड़ा सा ऑयल कम लग रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा और ऑयल ऐड कर लेंगे और हम ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा सरसों का दाना ऐड करेंगे और इसे हम हल्का सा चटकने देंगे। देखिए सरसों का दाना हल्का सा चटक चुका है। अब इसमें हम हमने जो मसाला बना के रखा था उसे इसमें ऐड करेंगे। अब हम मिक्सर के जार में थोड़ा सा पानी ऐड करके उसे भी इसमें ऐड कर लेंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हम मसाला को मीडियम फ्लेम में अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए मसाला से ऑयल सेपरेट होने लगा है, यानी कि मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। डेढ़ चम्मच जीरा पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कलर के लिए बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। और नमक ऐड करेंगे, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे जिससे कि मसाला को फ्राई करने में इजी हो जाएगा। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम मसाला को मीडियम फ्लेम में अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि मसाला से ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए मसाला से ऑयल सेपरेट होने लग गया है, यानी कि मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ गिलास पानी ऐड किया है। आप चाहें तो पानी की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको जैसा ग्रेवी खाने का मन हो आप उस अकॉर्डिंग इसमें पानी डालें। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम ग्रेवी को कवर करके मीडियम फ्लेम में एक उबाल आने तक पकने देंगे।
देखिए ग्रेवी में एक उबाल आ चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम फ्राई किया हुआ katla Machli को एक एक करके डाल देंगे। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम मछली को ग्रेवी के साथ बिना कवर किए हुए मीडियम फ्लेम में पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे। देखिए इसे पकते हुए पाँच से सात मिनट हो चुका है और इससे इतना अच्छा खुशबू आ रहा है ना कि जिसे मैं आपको बता नहीं सकती। मेरे तो मुंह में अभी से ही पानी आने लग गया है। तो देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी katla Machli बनकर रेडी है। अब मैं आपको गर्मा-गर्म katla Machli को सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए कितना बढ़िया katla Machli बनकर रेडी हुआ है और आपने देखा कि इसे हमने बिल्कुल आसान तरीके से बनाया है और यकीन मानिए खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और आपको देखने से भी पता चल रहा होगा कि कितना टेस्टी बना है। और यकीन मानिए जितना दिखने में टेस्टी लग रहा है उससे ज़्यादा खाने में भी टेस्टी है। अब इसे आप गर्मा-गर्म रोटी, चावल, पराठा किसी साथ भी सर्व कर सकते हैं। खास करके इस katla Machli को आप चावल के साथ खाएं, चावल के साथ ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप भी इस तरीके से एक बार katla Machli को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। और यकीन मानिए अगर आप इस तरीके से एक बार katla Machli को बना के खा लेंगे तो आप इसे ज़रूर बार-बार बना के खाना पसंद करेंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दे और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे जिससे मेरे आने वाली नेक्स्ट रेसिपी की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तब तक के लिए take care and good bye. Thank you for watching.